हेलो एवरीवन, मैं MRIDUL SHARMA आप सभी लोगों का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। देखो, आज हम लोग बात करते हैं SHUBHARAMBH बैच के हमारे न्यू चैप्टर नंबर थ्री, ठीक है। चैप्टर नंबर थ्री का नाम है functions, ठीक है। तो functions में बेसिकली ये जो चैप्टर है ये एक तरीके से कैलकुलस की जान है ये, ठीक है, कैलकुलस की जान है। और कैलकुलस में क्या-क्या चीज़ें आती है? कैलकुलस में बेसिकली डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन आते हैं, ठीक है, डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन आते हैं, ठीक है। बिना इनके देखो JEE भी नहीं की जा सकती है और ना ही साइंस मैथ्स से इलेवन ट्वेल्थ की जा सकती है, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हो भी जाएगी तो उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। और जो कैलकुलस जो है, कैलकुलस किसकी जान है? कैलकुलस आईआईटी की जान है, ठीक है ना। अच्छा, अब तो मैं अच्छा इस चैप्टर को हम लोग जो है वो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों में स्टडी करने वाले हैं, क्योंकि मैं ये बता दूं रिपीटेड तो बहुत कम ही टॉपिक रहेंगे इसमें। इलेवेंथ अपने आप में एक अलग पोर्शन स्टडी करेंगे हम इलेवेंथ क्लास में, और ट्वेल्थ क्लास में हम कुछ टॉपिक्स ही रिपीटेड रहेंगे, बाकी तो उसमें एक अलग नया नए कॉन्सेप्ट्स है, ठीक है, नई चीज़ें हैं, ठीक है ना, तो उन पर हम लोग स्टडी करेंगे, ठीक है। अब एक बार के लिए बिना वक्त ज़ाया करे मैं आ-, आगे बढ़ता हूँ। तो अभी अब हम लोग पढ़ेंगे ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड पेयर क्या होते हैं, ऑर्डर्ड एंड अनऑर्डर्ड पेयर क्या होते हैं, ठीक है, ऑर्डर्ड एंड अनऑर्डर्ड पेयर। तो ये क्या होते हैं? ऑर्डर्ड मतलब जिसमें कि ऑर्डर इंपॉर्टेंट हो, ऑर्डर इंपॉर्टेंट हो, ठीक है ना। और मीन्स, मीन्स कौन पहले और कौन बाद में आए, ये मैटर करता है, ठीक है ना। अच्छा, एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। देखो, देखो मान लीजिए मैंने दो पेयर लिखे हैं यहाँ पे, टू कॉमा थ्री और थ्री कॉमा टू। देखो अगर ऑर्डर्ड के हिसाब से मैं बात करूं, है ना, ऑर्डर के हिसाब से बात करूं तो देखो ये दोनों डिफरेंट है, क्योंकि एक में पहले टू है बाद में थ्री है, और एक में थ्री पहले है बाद में टू है। तो different with respect to ordered pair, ordered pair, ठीक है ना। अच्छा, अनऑर्डर्ड के हिसाब से अगर बात करें तो देखो दोनों सेम ही है, है तो इसमें टू और थ्री ही ना, तो ये हो गया अनऑर्डर्ड पेयर, ठीक है ना। अच्छा, उसके अलावा देखो, अ, इसमें क्या है, तो बेसिकली ऑर्डर्ड पेयर जो होते हैं, ऑर्डर्ड पेयर जो होते हैं ऑर्डर्ड पेयर में क्या है, ये इसमें पेयर और ऑर्डर दोनों मैटर करते हैं, पेयर एंड एंड ऑर्डर, ठीक है ना। ऑर्डर मीन्स सीधी भाषा में बात करूँ तो क्रम, है ना। और अनऑर्डर्ड में क्या होता है, अनऑर्डर्ड पेयर, इसमें क्या होता है, इसमें पेयर ही मैटर करता है सिर्फ, ठीक है ना। अभी इस पर और डिटेल से एग्जांपल लेते हैं एक दो और। देखो जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये हो गया आपका, तो इसमें है गिवन पे फॉर गिवन पेयर्स, जैसे मान लो ये हो गया one comma two, two comma three, two comma one, four comma five, five comma four और थ्री कॉमा थ्री, ठीक है। तो इसमें total number of ordered pair, ordered pair की संख्या इसमें कितनी है और अनऑर्डर्ड पेयर की संख्या इसमें कितनी है, अनऑर्डर्ड पेयर की संख्या इसमें कितनी है, है ना। तो देखो पेयर की संख्या, ऑर्डर्ड पेयर के हिसाब से अगर इसमें देखें तो देखो ऑर्डर के हिसाब से तो देखो जैसे ये है with respect to ordered pair, तो ऑर्डर्ड पेयर के हिसाब से अगर हम बात करें तो इसमें दोनों जो है वो डिफरेंट है ना, तो डिफरेंट ये ये सारे, तो ये इसमें छह पेयर हो गए, ठीक है। और अनऑर्डर्ड के हिसाब से जो रिपीटेड है वो रहने दिया जाएगा। तो ये देखो वन कॉमा टू और टू कॉमा वन, ठीक है, फोर कॉमा फाइव और फाइव कॉमा फोर, तो इसके अकॉर्डिंग ये जो है ये सेम थे, बट तो इस अकॉर्ड इसलिए इन, आ, इसमें जो अनऑर्डर्ड के तरीके से एक तो ये सेम हो जाएगा और एक ये वाला और ये वाला पोर्शन सेम हो जाएगा, तो इन्हें सिर्फ दो ही पेयर काउंट होगा, थर्ड ये रहा और फोर्थ ये रहा, तो इसमें फोर्थ फोर पेयर हो जाएंगे, राइट। अच्छा, उसके बाद अब हम लोग देखो, अब हम बात करते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, देखो functions के अंदर कार्टेशियन प्रोडक्ट को स्टडी करने के लिए कुछ चीजें आपको लर्न करनी पड़ेगी, ठीक है। और वो क्या, देखो देखो जैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट है, अब तो कार्टेशियन प्रोडक्ट में क्या है, the Cartesian product of two sets A and B is not empty set of all ordered pair A comma B, where small a belongs to capital A, small b belongs to capital B, the this denotes by A cross B। यानी ये इस तरीके से किस तरीके से डिनोट किया जाता है, देखो कि पहला वाला जो एलिमेंट है वो तो इस पहले वाले में से आएगा, है ना, और इसमें जो ये दूसरे वाला है ये इस दूसरे वाले में से आएगा। अगर जैसे इसमें बात करूं तो मान लीजिए ये बी है, ये बी में, तो बी देखो यहाँ पर कैपिटल बी में ही बिलोंग कर रहा है, और ए जो है उसके लिए ये ए किस में बिलोंग कर रहा है, ये इस ए में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। अच्छा, तो ये इस तरीके से ए क्रॉस बी की को डिफाइन करता है ये, ठीक है। इसको एक एग्जांपल के थ्रू लेता हूँ। देखो जैसे कि अगर मैं एक एग्जांपल लूँ, देखो A equal to one comma two और B equal to two comma three और सी इक्वल टू मान लीजिए फाइव, ठीक है। अच्छा, तो अब हमें जो पता करना है वो पता करना है A cross B, A cross B cross C और ए क्रॉस ए, ठीक है। तो देखो इसको किस तरीके से फाइंड करेंगे। ए क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी के लिए देखो इसको पहली बात तो इसे भी जो है कर्ली ब्रैकेट्स में ही डिनोट किया जाएगा। तो वन कॉमा टू के हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई मीन्स साथ में रखना है एक तरीके से, मल्टीप्लाई मत कर देना कहीं वन टू जा टू और वन थ्री जा थ्री कर दो, है ना। तो पहले वन का इस टू के साथ करेंगे, तो देखो वन कॉमा टू, अच्छा उसके बाद में वन कॉमा थ्री, राइट। तो या तो ये आ गया आपका क्या, one comma three, one comma three. फिर उसके बाद में टू कॉमा टू, तो ये हो गया टू कॉमा टू। उसके बाद में ये टू कॉमा थ्री, तो ये हो गया comma two comma three, right. अच्छा, अब अगर मुझे इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी अगर पता करने हो तो देखो वन टू थ्री फोर, तो number of elements in A cross B है ना, इसमें अगर मुझे पता करने हैं तो क्या होगा, वो होगा फोर, राइट। अच्छा, तो इसमें बात करें अगर ए क्रॉस बी में, तो ए क्रॉस बी मतलब A cross B cross C में, तो देखो इसमें ए क्रॉस बी तो ये सारे हो ही गए। अब हमें क्रॉस सी तो फाइव का हर एक के साथ करना है क्रॉस प्रोडक्ट। तो देखो इसको किस तरीके से करते हैं, तो वन कॉमा टू ये दोनों को पहले पहले लिखा, क्यों, क्योंकि इसमें पहला एलिमेंट ए से है, दूसरा एलिमेंट ये जो दो है ये बी से है, और तीसरा एलिमेंट जो कि फाइव होगा ये सी से हो गया, ठीक है। उसके बाद में one comma three comma five, उसके बाद में two comma two comma five, उसके बाद में two comma three comma five, ठीक है। अच्छा, तो ये हो गया। अब number of elements in A cross B cross C अगर पता करना हो तो number of elements in A cross B cross C अगर पता करना हो तो वो कितना हो गया, देखो वन टू थ्री फोर, तो ये भी कितना हो गया फोर, ओके। अच्छा, उसके बाद देखो अब ए क्रॉस ए अगर मुझे पता करना हो तो वन कॉमा टू का वन कॉमा टू से ही अगर मुझे प्रोडक्ट पता करना हो तो देखो वन कॉमा टू का वन कॉमा टू से, तो देखो पहला हो जाएगा वन वन, दूसरा हो जाएगा वन टू, तीसरा हो जाएगा टू वन और चौथा हो जाएगा टू टू, ठीक है। अच्छा, अब number of elements in A cross A अगर मुझे पता करना हो तो उसका क्या तरीका हो गया, फोर, इसमें भी कितने हैं, फोर। अच्छा, तो इस तरीके से हमें ये फाइंड करना पड़ेगा, क्लियर। अच्छा, अब अगर इसको मुझे अगर A cross B union C का एक एग्जाम्पल के थ्रू अगर लूँ मैं, यानी जैसे मान लो, मान लीजिए मुझे A cross B union C पता करना है, जो कि क्या होता है A cross B union A cross C, है ना। जैसे कि इस पर आऊँगा, चलो एक बार पहले बाकी के एक बार और identity देख लेते हैं एक बार, है ना, तो इसमें बात करेंगे वो तो देखो ये। अब देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जैसे A cross B never equal to B cross A, है ना। जैसे मान लीजिए ए है आपका one comma two comma three और बी है आपका मान लीजिए ओनली फोर, ठीक है। तो ए क्रॉस बी क्या होगा, देखो ए क्रॉस बी क्या होगा, ए क्रॉस बी होगा आपका one comma four comma two comma four comma three comma four, ठीक है। और बी क्रॉस ए क्या होगा, देखो बी क्रॉस ए क्या होगा, four comma one comma four comma two comma four comma three. तो देखिए ये इस तरीके से ए क्रॉस बी की वैल्यू तो ये आई है, और मतलब बी क्रॉस ए की तो वैल्यू ये आई है और ए क्रॉस बी की वैल्यू ये आई है। तो यहाँ पर देखा जाए तो दोनों इक्वल नहीं है ना, तो इसी चीज को ये डिफाइन कर रहा है, ठीक है। ये है हमारा कि if A cross B equal to B cross A then A equal to B, ये तभी पॉसिबल है जब ए और बी दोनों इक्वल हो, है ना। अब जैसे मान लीजिए number of elements in A अगर पी है, number of elements in B equal to Q है, then number of elements in A cross B वो होगा पी डॉट क्यू, ठीक है। एक ये है A cross phi equal to क्या होता है हमेशा फाई, किसी भी एलिमेंट का, जैसे मान लो ए इक्वल टू है वन कॉमा टू, ठीक है, और एक है मान लीजिए, अ, ये है फाई, तो फाई का मतलब तो आपको पता है कुछ नहीं होता है, तो इसका अगर आप इसके साथ अगर क्रॉस करोगे तो जो है वो फाई ही आएगा, कुछ नहीं आएगा ये, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद देखो, अच्छा अब ये एक ये है A cross B union C, जो मैं आपको बता रहा था, A cross B union C, ठीक है। तो A cross B union C के लिए क्या होगा, देखो ठीक है, A cross B union C क्या होता है, A cross B union A cross C, है ना। इस चीज को मैं एक बार थोड़ा सा जूम करके बताना चाहूंगा। जैसे मान लीजिए ए है कोई आपका क्या वन कोमा टू, ठीक है, और मान लीजिए बी यूनियन सी करने पर मेरा आया है मान लीजिए two three five, two three five, ठीक है। अच्छा, तो अब इसे ए क्रॉस बी वो किसके इक्वल बताना है, ए क्रॉस बी, और मान लीजिए यहाँ पे ये जो बी है ना ये टू कॉमा थ्री को कंटेन करता है एक मिनट के लिए, कि बी कुछ ऐसे हुआ करता था टू कॉमा थ्री है ना, और सी हुआ करता था फाइव, ठीक है ना। अच्छा, तो बी यूनियन सी जाहिर सी बात है टू थ्री फाइव हो गया, तो इसको अब एक मिनट में हटा देता हूँ, ठीक है। अच्छा, तो अगर मैं ए क्रॉस बी करूँ तो ए क्रॉस बी क्या होगा, देखो वन टू और, और two three, right, one two और क्या हो जाएगा टू थ्री, ठीक है। और या फिर A cross, A cross B union C दे रखा है ना मुझे, तो क्यों ना मैं पहले इस A cross B union C, B क्यों कर रहा हूं मैं, देखो इसको मैं, ये हो गया वन टू और क्रॉस हो गया टू थ्री फाइव से, ठीक है। तो ये करने के लिए क्या होगा, ये कह रहा है A cross B union A cross C, तो ए क्रॉस बी, तो पहले तो इसे क्रॉस कर दो, तो ये कितना हो जाएगा देखो वन टू, ठीक है, क्रॉस टू थ्री, भाई A cross B union A cross C, तो वन टू क्रॉस सी क्या है फाइव, ठीक है। तो अब इसका अगर इसके साथ क्रॉस करना है तो वो क्या कितना हो जाएगा, ए क्रॉस, अ, कितना कह रहा है, A cross B, A cross B union A cross C, A cross C, तो देखो ये इसके इक्वल वैसे भी हो गई अगर आप A cross B union C करने बैठोगे, ये A cross B union C, भाई ए का क्रॉस अगर आप बी यूनियन सी के साथ करोगे तो ये कितना आएगा, देखो आप अपने नॉर्मल तरीके से करो कि बी क्रॉस सी के साथ इसका क्रॉस करना है, तो क्रॉस करोगे तो क्या होगा one two one three one five, फिर two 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 three two five, है ना, यही तो लिखोगे। देखो इधर बताता हूँ, मान लीजिए ये हो गया A cross, A cross B union C, B union C, तो ये क्या होगा देखो इधर वन टू वन थ्री वन फाइव और टू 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 थ्री और टू फाइव, राइट। अच्छा, और एक इसको देखो तो इसमें क्या होगा, इसको अगर देखें तो करो देखो इसका इसके साथ क्रॉस, ये कितना हो गया one two comma one three, अच्छा टू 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 थ्री, अच्छा के साथ यूनियन लेना है किसका, वन टू और फाइव, तो वन टू फाइव का तो क्रॉस क्या हो जाएगा वन कॉमा फाइव और comma two comma five, right. अब इसका इसके साथ यूनियन लेना है तो देखो कितना हो जाएगा one two comma one three comma ये टू टू, कोई दिक्कत नहीं है वो तो टू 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 थ्री, उसके बाद में वन फाइव और ये क्या हो जाएगा आपका टू फाइव, सारे आ गए ये। तो ये सेम ही तो आया ना, ये वाला जो है, ये वाली जो क्वांटिटी है ये वाली, ये इस वाले के, के इक्वल ही तो आई, सही है ना। तो इस तरीके से ये होगा, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस से देखा करो, हड़बड़ाहट में देखोगे, क्योंकि देखो क्लास क्लास की तरह ही होती है, रील रील की तरह होती है, है ना। क्लास को तो फिर ढंग से ही लिया जाता है, ये कोई पंद्रह सेकंड में हर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है, है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना। अच्छा, इसी तरीके से है, है आपकी नेक्स्ट जो आपका फॉर्मूला है वो क्या है कि A cross B intersection C, A cross B intersection C is equal to A cross B और intersection A cross C, intersection A cross C, ठीक है ना। अच्छा, ये भी करोगे तो ये भी ऐसे ही आ जाएगा। अब है आपका R square is equal to R cross, अरे ये तो क्यूब है, R square is equal to R cross R और इक्वल टू क्या दे रखा है X Y such that X Y belongs to R. R यहाँ पर क्या है, रियल नंबर, ठीक है ना। आर क्या है यहाँ पर, कोई भी रियल नंबर, ठीक है ना। अच्छा, ये है आर क्यूब। अब आर क्यूब जो होता है वो R cross R cross R, ये कह रहा है X Y Z such that X Y Z belongs to capital R. फिर उसके बाद में कह रहा है ये A B A cross B cross C, जिसमें कह रहा है कि A B C such that small A belongs to capital A, small B belongs to capital B और small C belongs to capital C, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद देखो, उसके बाद आता है आपका Relations, जो कि हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो से, नेक्स्ट क्लास से, ठीक है ना। तब तक के लिए आप लोग इसको ईमानदारी से ढंग से प्रैक्टिस करो, इस पे नोट्स बनाओ उसके, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।